हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नई वीडियो में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ganna ghoshna Patra के बारे में। दोस्तों, ganna ghoshna Patra इसमें भरे जा रहे हैं। अगर आपने गन्ना बोया हुआ है और आपने अभी तक ganna ghoshna Patra को ऑनलाइन अप्लाई नहीं किया है तो दोस्तों आपको पर्ची नहीं मिल पाएगी। अगर आप पहले से ही भर देते हो तो आपकी बहुत जल्द से जल्द जैसे ही मिल चालू होगा तो आपकी पर्ची आना स्टार्ट हो जाएगी। जितना आप लेट करोगे उतने ही आप पर्ची लेट प्राप्त होंगी। तो दोस्तों, किस तरह से आपको अपने ganna ghoshna Patra को भरना है, आज इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। हमारे YouTube channel KAITHWAR TECH SUPPORT में आप अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं किस तरह से आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। अपने mobile से कर रहे हो तो अपने mobile का क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लीजिए। अगर लैपटॉप या कंप्यूटर से कर रहे हो तो अपने लैपटॉप का या कंप्यूटर का कोई भी ब्राउज़र एक ओपन कर लीजिए। तो सबसे पहले आपको न्यू टैब पर ओपन कर लेना और यहाँ पर आपको टाइप करना है can U P C A N U P dot in. इस वाली वेबसाइट, पहली वाली वेबसाइट पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो पहला लिंक है उस पर हमें क्लिक कर देना है। उस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से कैप्चा कोड दिखाई देगा, जिस सही से फिलअप कर लेना है। इसको हम फिलअप कर लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले हमें अपना डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना होता है, तो इस पर हम सिलेक्ट करेंगे डिस्ट्रिक्ट और उसके बाद यहाँ पर हमें अपनी फैक्ट्री को चूज करना है। तो अभी हम यहाँ पर अजबापुर को सिलेक्ट करने वाले हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको जो अपना विलेज है उसको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर विलेज को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर एक सूची आ जाएगी। यहाँ पर जिस किसान का भरना चाहते हो आप घोषणा पत्र, उसका नाम यहाँ पर सर्च करेंगे तो आ जाएगा। तो अभी हम इसको सर्च कर लेते हैं और इंटर करेंगे तो उसका यहाँ पर जो डाटा है वो खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर जैसे हमने इंटर किया तो यदि आपने अभी तक घोषणा पत्र नहीं भरा है तो भर दें, अन्यथा सट्टा चालू नहीं होगा। तो यहाँ पर ऐसी चेतावनी हमें दी जाती है, तो इसको हम ओके कर देंगे। जैसे ओके करेंगे तो जो डिटेल है वो यहाँ पर किसान की निकल के आ गई है। तो यहाँ पर हमें घोषणा पत्र भरना होता है। यहाँ पर देखिए इसकी सर्वे अभी तक नहीं चढ़ी है, तो यहाँ पर जो अगर आपकी सर्वे चढ़ी होगी तो यहाँ पर शो होगी। तो ganna ghoshna Patra भरने के लिए आपको यहाँ पर ये घोषणा पत्र लिखा है, इस पर क्लिक करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर मोबाइल नंबर चेक कर लेते हैं कि इसमें मोबाइल नंबर कौन सा चढ़ा है। तो मोबाइल नंबर देखने के लिए आपको फाइल कंप्लेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो कुछ एक दो सेकेंड बाद यहाँ पर न्यू टैब ओपन होगा। यहाँ पर देख लीजिए जो नंबर चढ़ा है वो यहाँ पर शो हो रहा है। इसको हम कॉपी कर लेंगे और यहाँ पर हम फिर से बैक जाएंगे और घोषणा पत्र वाले ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बैंक अकाउंट के चार डिजिट फिलअप करने होते हैं। अगर आपके पास बैंक अकाउंट नंबर नहीं है अवेलेबल तो आप वहाँ पर आधार नंबर के चार डिजिट भर सकते हो। तो अभी हम आधार नंबर के फोर डिजिट भरने वाले हैं यहाँ पर।
तो यहाँ पर हम फोर डिजिट आधार की फिलअप कर देते हैं। फिर यहाँ पर हमें साइड में मोबाइल नंबर को फिलअप करना होता है। जो हमारा मोबाइल नंबर इस पर रजिस्टर्ड है उसको फिलअप करेंगे और यहाँ पर जो सत्यापित वाला ऑप्शन है इस पर हम क्लिक कर देंगे। दोस्तों जब आप मोबाइल नंबर और आधार नंबर के फोर डिजिट डाल के जब सबमिट करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से डैशबोर्ड ओपन होगा। यहाँ पर आपको डिटेल अपनी फिलअप करनी होती है। तो सबसे पहले हमें इस पर संशोधित करें, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करोगे तभी आप डिटेल को फिलअप कर पाओगे। तो हमने इस पर क्लिक कर दिया है और उसके बाद यहाँ पर जो हमारी डिटेल है वो खुल गई है। अब यहाँ पर हमें सबसे पहले अपने इंतखाब की डिटेल को फिलअप करना होता है। यहाँ पर हमें स्टेप बाय स्टेप करके सारी डिटेल फिलअप कर लेनी है। अगर आपको इंतखाब निकालना नहीं आता है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से आपको अपने इंतखाब को निकालना है। तो सबसे पहले आपको न्यू टैब ओपन कर लेना है। अगर आप मोबाइल से करें तो मोबाइल का न्यू टैब ओपन कर लीजिए और यहाँ पर आपको सर्च करना है भूलेख। भूलेख आप सर्च करोगे तो इस तरह से आपके सामने कुछ लिंक्स ओपन होंगे। यहाँ पर सबसे पहले वाले लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो रियल टाइम खतौनी की नकल देखें इस वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको कैप्चा कोड जो दिखाई दे रहा है उसको सही से फिलअप कर लेना है। तो इसको फिलअप करेंगे और सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद जो भूलेख का पोर्टल है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर अपने डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद तहसील को सिलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर आपको अपने ग्राम को सिलेक्ट कर लेना है। पहला अक्षर पर क्लिक करेंगे तो ग्राम के नाम आ जाएंगे और यहाँ पर अपने गांव को सिलेक्ट कर लेना है। और सिलेक्ट करने के बाद अगर आप नाम से सर्च करना चाहते हो तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपने नाम से भी सर्च कर सकते हो। अगर गाटा संख्या आपको पता है तो यहाँ से सर्च करोगे और खाता संख्या यहाँ से सर्च करोगे। उसके बाद हमें नाम से सर्च करना है तो हम नाम से सर्च कर लेते हैं। यहाँ पर जो नाम का पहला अक्षर है वो सिलेक्ट करेंगे, उसका नाम जो ही है उसको लिख देंगे तो और भी आसानी से आप निकाल सकते हो। तो हमने नाम को सिलेक्ट कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर जो हम इंतखाब को निकालना चाहते हैं वो डिटेल हम यहाँ पर फिलअप कर देते हैं। इसको फिलअप करेंगे वो फिर से उद्धरण खतौनी करेंगे तो फिर यहाँ पर हमसे कैप्चा कोड पूछा जाएगा। तो कैप्चा जो इसमें दिखाई दे रहा है उसको हम सही से फिलअप कर देंगे और यहाँ पर फिलअप कर दिया है। फिर कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इंतखाब की डिटेल निकल कर आ गई है। यहाँ पर हमारा इंतखाब था जो डाउनलोड हो चुका है। तो यहाँ पर हमें डिटेल फिलअप करनी होती है। तो किस तरह से आपको डिटेल फिलअप करनी है, इसमें तीन पॉइंट ऐसे होते हैं जो आपको नहीं पता है, वही तीन पॉइंट इसमें फिलअप किए जाते हैं। जो हमारा ganna ghoshna Patra है उसमें तीन ही पॉइंट फिलअप किए जाते हैं। कौन कौन से हैं वो? सबसे पहले आपको ये डिटेल फिलअप करनी होती है। उसके बाद यहाँ पर जो खाता गाटा संख्या हमारी है वो फिलअप करनी होती है और उसके बाद यहाँ पर जो क्षेत्रफल है वो फिलअप करना होता है। तो अभी हम स्टेप बाय स्टेप आपको एक एक चीज़ करके बता देते हैं किस तरह से आपको फिलअप करनी है। तो सबसे पहले हम अपने पोर्टल पर चलते हैं और यहाँ पर जो डाटा संख्या है वो फिलअप करेंगे, जो यहाँ पर दिखाई दे रही है 518, इसको यहाँ पर हमें फिलअप कर देना है। इसको हम फिलअप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो गाटा संख्या है वो हम फिलअप कर देते हैं। और उसके बाद जो क्षेत्रफल है तो आप अपनी खतौनी में देख लीजिए कितना क्षेत्रफल है, उसको आप सेलेक्ट करना है। तो जिस हिसाब से उसमें दी गई उसी हिसाब से आपको फिलअप करना है। और यहाँ पर जो परसेंट है उसको आप यहाँ पर परसेंट सेलेक्ट करोगे तो जो परसेंटेज है वो यहाँ पर आपको फिलअप करना होता है। तो अगर आपकी जो खतौनी है उसमें दो लोग हिस्सेदार हैं तो आपको यहाँ पर पचास परसेंट फिलअप करना है। अगर सिंगल खातेदार है तो आपको यहाँ पर सौ परसेंट सिलेक्ट कर देना है। और जैसे ही सौ करेंगे तो आपको जो क्षेत्रफल है वो यहाँ पर सामने निकल के आ जाएगा साइड में। उसके बाद यहाँ पर जो नीचे ऑप्शन दिया गया है गन्ना पौधा गन्ना की किस्म, जो पौधा है हमारा उसकी किस्म क्या है, तो अगर आपको किस्म पता है तो उसको सिलेक्ट कर दीजिए। यहाँ पर हमने किस्म को सिलेक्ट कर दिया। उसके बाद यहाँ पर जो डिटेल है कि हमारा जो पौधा है वो कितने क्षेत्रफल में है, तो अभी हम 200 ईयर में करना चाहते हैं। जीरो हमारा पहले से लिखा है, इसको हम पॉइंट लगाएंगे। उसके बाद हम 200 ईयर कर देंगे तो जो हमारा पौधा है वो 200 ईयर में हो गया है। अब हम यहाँ पर पेड़ी की डिटेल फिलअप करनी है। तो अगर आपकी पेड़ी कोई दूसरी किस्म की है तो उसको आप सिलेक्ट कर लीजिए। अगर सेम पौधा और पेड़ी एक एक ही किस्म के हैं तो उसको सिलेक्ट रहने दीजिए। और यहाँ पर हम उसकी डिटेल को फिलअप कर लेते हैं। जो हमारी पेड़ी है तो उसकी डिटेल को हम यहाँ पर तीन सौ छिहत्तर ईयर कर देंगे तो हमारा जो रकबा पूरा हो जाएगा। अगर आपको शरदकालीन में भी चढ़ाना है तो यहाँ पर आप कम कर दीजिए उसका क्षेत्रफल और उसमें चढ़ा दीजिए। ध्यान रहे कि आपको क्षेत्रफल अधिक नहीं भरना है। यहाँ पर फिलअप कर देंगे और साइड में हम जैसे क्लिक करेंगे तो ये हमारा देखिए दोस्तों अभी फिलअप हो जाएगा। फिलअप हो गया। अब हमें यहाँ पर ऐड कर देना है। ऐड करेंगे, ऐड कर दिया तो देखिए दोस्तों इस तरह से हमारे सामने यहाँ पर जो प्लाट का गांव है वहाँ पर नाम आ गया है, गाटा संख्या आ गया, खतौनी संख्या आ गया है, क्षेत्रफल आ गया और शेयर भी आ गया है। जितने भी हमारा टोटल डिटेल यहाँ पर निकल के आ गई है। अब हमें इसको सबमिट कर देना है। यहाँ पर हम ओके करें, यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन पर क्लिक करेंगे और सबमिट वाला ऑप्शन है इस पर हम क्लिक कर देंगे। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारी जो डिटेल है वो सेव्ड हो जाएगी। देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखे है आपका डेटा सफलतापूर्वक सेव हो गया है, तो यहाँ पर हम ओके कर देंगे। ओके करने के बाद ये हमारा फिर से बंद हो जाएगा और हमें यहाँ पर फिर से बैक जाना है और यहाँ पर घोषणा पत्र वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे फिर से। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से हमारे सामने फिर से डैशबोर्ड ओपन होगा। यहाँ पर हमें अपने आधार नंबर की डिटेल को फिलअप कर देना है। चार अंक का आधार कार्ड के यहाँ पर फिलअप करेंगे। चार अंक का आधार कार्ड के हमने फिलअप कर दिए और मोबाइल नंबर सेम वही फिलअप करना है और सत्यापित करेंगे। सत्यापित करने के बाद जो हमारा घोषणा पत्र है वो यहाँ पर देखिए दोस्तों फिर से डिटेल निकल कर आ गई है। यहाँ पर हमारा डाउनलोड का ऑप्शन आ गया, तो यहाँ पर हम डाउनलोड करेंगे तो ये हमारा डाउनलोड हो गया है। इसको हम ओपन करके देख लेते हैं किस तरह से दिखाई देगा। तो इस तरह से जब दिखाई देगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो अकाउंट नंबर वगैरह डिटेल उसकी है वो सामने निकल के आ गई। इस तरह से आपके सामने घोषणा पत्र की डिटेल है वो निकल के आ गई है। तो मित्रों आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से अपने ganna ghoshna patra को भरना है स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और comment में हम बताएं वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।